मैं डॉक्टर बलिसो पर साथ लोकेस वांटरी चैनल से तरोत आजा ब्रेकिन नीज के साथ आएज देखिए ब्रेकिन नीज पहले तीन मिनट के भासर से स्वागत करता पर अब ट्वीट ही कर सकता हूँ पीम मोदी के दोरे से पहले सीम गहलोत ने ऐसा क्यों कहा पीमो पर लगाया आरोप सीम अशोक गहलोत ने इसी के साथ पीमो पर भी आरोप लगाया कि उसने उनका पूर्वन निर्धारित तीन मिनट का संबोधन पीम के कारिक्रम से खटा दिया है सीम ने कहा क्योंकि मैं भाशन के माधियम से आपका स्वागत नहीं कर सकूँगा इसलिए मैं स्ट्वीट के माधियम से आपका राजिस्थान में तहे दिल से स्वागत करता हूँ केंद्र सरकार का आया जवाब केंद सरकार ने कहा कि सीकर में दो अलग अलग आयोजन हो रहे हैं सरकार के सुपरों ने कहा कि एक सरकारी कारिक्रम है और एक पार्टी कारिक्रम है सरकारी कारिक्रम ठीक इसलिए आयोजित किया जा रहा है ताकि वो CM भाग ले सके हाला कि वो वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से सीकर में भौतिक कारिक्रम में शामिल होना चाहते थे जो सामानी प्रक्रिया या प्रोटोकॉल के अनुसार नहीं है पीम परकसात पंच सीम ने कहा कि आज हो रहे बारे मेडिकल कॉलेजों के लोकारपन और शिलानियास राजस्थान सरकार वकेंद की भागेदारी का परिडाम है इन मेडिकल कॉलेजों की परियोजना लागत 3689 करोड रुपए है जिसमें 2213 करोड रुपए केंद का और 1476 करोड है में राजसरकार का अंस्थान है मैं राजसरकार की ओर से सब्सक्राइब को बढ़ाई देता हूं DM ने आगे इस साथवी यात्रा के दौरान आप इन्हें पूरी करेंगे राजिस्थान खासकर शेखावटी के युवाओं की मांग पर अगनिवीर इसकीम को वापस लेकर सेना में पर्मनेंट भरती पूर्वबद जारी रखी जाए